नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Prince Education Point पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि एसएससी 10+2 लेवल पर आप सभी की जो रिक्रूटमेंट निकाल चुकी है सीएचएसएल की। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि SSC CHSL 10+2 level का आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से फॉर्म फिलअप कैसे कर पाओगे। जी हाँ दोस्तों, आपको साइबर कैफे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आराम से अपना छोटे से छोटे स्टेप में आपको मैं बताने वाला हूँ, जिससे कि आप लोग आसानी से अपने फॉर्म को फिलअप कर सकते हो अपने ही आप, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप एसएससी के रिगार्डिंग अब पल पल की अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन प्रेस करें, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल पाए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। दोस्तों बात करना चाहूँगा, देखिए सबसे पहले मैं आप सभी को बता देता हूँ, देखिए आपको अप्लाई करने के लिए जाना कहीं नहीं है, आपको एसएससी की वेबसाइट पर जाना है। या तो आप गूगल पे सर्च करके एसएससी टाइप करके आप लोग पहले लिंक पर क्लिक करोगे, आप लोग यहाँ पे आ जाओगे, या फिर मैं आपको यहाँ का लिंक डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। जैसे उस लिंक पर आप लोग क्लिक करोगे आप लोग यहाँ पे फॉरवर्ड कर दिए जाओगे, ठीक है, जहाँ से आप लोगों को अप्लाई करना है। दोस्तों एक बात मैं आप सभी को बता देता हूं, देखिए अगर आपने पहले कभी भी एसएससी की वेबसाइट पे अपने रजिस्ट्रेशन कर रखा है, देखिए चाहे आपने एसएससी में सीएचएसएल का फॉर्म फिल किया हो, एमटीएस का किया हो, जेई का किया हो, स्टेनो का किया हो, सीजीएल का किया हो, या फिर हो सकता है एसएससी जीडी का किया हो, मींस पहले कभी भी आपने अगर एसएससी की वेबसाइट पे अपना रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो आपको दोबारा से रजिस्ट्रेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपली यहाँ पे एक लॉगिन का टैब आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको डायरेक्टली आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन नंबर चाहिए होता है, तो वो रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है जो आपने फॉर्म भरते टाइम आपको मिला था, और एक पासवर्ड आपको फॉर्म भरते टाइम ही क्रिएट करते हैं, वो पासवर्ड आपको यहाँ पे डालना है। Then ये जो कैप्चा कोड दिख रहा है, आप डायरेक्ट एंटर बटन पे क्लिक करके इसको एंटर कर सकते हैं। Then आप लोग लॉगिन बटन पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है भाई। अगर आपके पास मान लो वो चीज़ें नहीं है, रजिस्ट्रेशन नंबर आप भूल चुके हैं, लेकिन आपको पता है कि आप रजिस्टर्ड हैं इस वेबसाइट पर, तो सिंपली आपको नीचे फॉरगेट का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड दोनों आप लोग मोबाइल पे ओटीपी डाल के वेरीफाई करके आप लोग दोनों अपना वेरीफाई कर सकते हो, ठीक है। और अपना फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करोगे तो आराम से अपना आईडी और पासवर्ड दोनों आप लोग अपना प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है भाई। तो मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, अगर आपने फॉर्म फिलअप पहले कभी नहीं किया है तो आप लोग न्यू रजिस्टर पर क्लिक करेंगे और बेसिक सी डिटेल्स होती हैं उनको फिलअप करने के बाद मैं आपको बता देता हूँ। देखिए स्टार्टिंग से एक मिनट थोड़ी सी देखिए, इस पर आप न्यू न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर यस पर क्लिक करना है, आपको अपना आधार नंबर देना होगा। यहाँ पे दोनों कॉलम में आप लोगों को अपना आधार नंबर वेरीफाई करना है। Then आपको नाम डालना है, दो बार वेरीफाई करना होगा। अगर उसके बाद क्या करना है, देखिए नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आपको अपना फादर्स नेम डालना है ऊपर और वेरीफाई करना है, मदर्स नेम डालना है, वेरीफाई करना है। इस तरीके से यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डालनी है, जो भी आपके टेंथ के मशीन टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग डेट ऑफ बर्थ है। उसके बाद आपको बोर्ड का नाम सेलेक्ट करना है, जो भी आपका बोर्ड है अपना वो नाम सेलेक्ट करेंगे, वेरीफाई करेंगे। उसके बाद आपको रोल नंबर डालना है टेंथ का। Then आपको क्या करना है, देखिए टेंथ आपने कौन सी क्लास में पास कर रखी है, यानी कौन से सन में पास कर रखी है, वो ईयर आपको सेलेक्ट करना है। आप मेल हैं फीमेल हैं वो आपको सेलेक्ट करना होगा। Then आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है कि आपकी हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, वो आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। मोबाइल नंबर इस कॉलम में डालेंगे, आप लोग वेरीफाई करेंगे, ईमेल आईडी डालेंगे, then आपको यहाँ पे फिर से वेरीफाई करेंगे। उसके बाद आपको अपना क्या करना है कि स्टेट आपको सेलेक्ट कर लेना है। Then आपको क्या करना है, सेव पे क्लिक कर देना है, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों कि इस, इस तरीके से आप सभी के सामने ऑप्शन आप आएगा। सिंपली आपको क्या करना है, कंफर्म पे क्लिक कर देना है। जैसे आप दोस्तों कंफर्म पे क्लिक करोगे उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे देख पा रहे हैं एक ओटीपी आपको जनरेट होगा और आपको वो वैलिड होगा, आपको क्लोज बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इस तरीके से आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर मिलने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके बटन पे क्लिक करोगे उसके बाद आपको क्या करना है, एक आईडी पासवर्ड मिलेंगे, वो आईडी पासवर्ड आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। वो आईडी पासवर्ड आप लॉगिन करोगे और ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पे डालोगे। उसके बाद आपको फिर से वेरीफाई करना होगा, ठीक है। आपको क्या करना है, लॉगिन कर लेना है। उसके बाद कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएगा। जब अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड अपना क्लिक कर लोगे उसके बाद देखिए आपको क्या करना है, आपको अपना जो भी अपना कैटेगरी आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आपका जनरल कैटेगरी है तो जनरल पे क्लिक करिए और ओबीसी एससी एसटी जो भी आपकी कैटेगरी है वो अपना सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सिटीजन ऑफ इंडिया, अगर आप इंडिया से बिलोंग करते हैं तो इंडियन डालेंगे। यहाँ पे आपको अपना जो भी आपके आइडेंटिफिकेशन मार्क्स आपके बॉडी पर है वो आप लोग डाल सकते हैं, यानी कि मोल वगैरह या फिर कोई कट का सिंबल। आपको क्या करना है, then आपको पीडब्ल्यूडी अगर आप हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद क्या करना है, आपको सिंपल अपना जो भी अपना एड्रेस है आपको एड्रेस डालेंगे, स्टेट डालेंगे, अपना जो भी स्टेट है आपका डिस्ट्रिक्ट है वो अपना डिस्ट्रिक्ट डालेंगे, पिन कोड डालेंगे। इस तरीके से यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए पड़ा हुआ है, आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। अगर आपका दोनों का एड्रेस सेम है तो सेम करेंगे, या फिर अपना करस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस आपका अलग अलग है तो उस कंडीशन में आप लोग अलग अलग फिल करेंगे। Then आपको क्या करना है, फिर से आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। देखिए सब सेव पे क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद क्या करना है, देखिए आपको इस पे आपको इस तरीके से आपको एक डिक्लेरेशन का ऑप्शन मिलेगा। डिक्लेरेशन पे टिक करने के बाद आपको फाइनल सबमिट कर देना है और जैसे आप फाइनल सबमिट कर दोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आता है। ओटीपी को वेरीफाई करने के बाद आप लोग क्या करेंगे, डायरेक्टली आपको लेटेस्ट जॉब का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसा कि मैं आप सभी के सामने लॉगिन करके दिखा देता हूँ, ठीक है भाई। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इंटरफेस आप सभी के सामने खुल के आएगा। अगर आप लोगों ने पहले कभी रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो आप लोग लॉगिन पे क्लिक करके आईडी पासवर्ड डाल के कैप्चा कोड डाल के भी आप लोग लॉगिन कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था। अगर आपने रजिस्ट्रेशन पहले कभी एसएससी की वेबसाइट पे किया है तो डायरेक्टली आप लिंक पे क्लिक करो, नीचे लिंक मिलेगा, आप उस पर आईडी पासवर्ड डालो अपना और वेबसाइट कैप्चा कोड डालो, आप लोग डायरेक्ट लॉगिन पे क्लिक करोगे तो इस तरीके से इंटरफेस आप सभी के सामने आ जाएगा, ठीक है। और पहले नंबर पर आप लोगों को देख पा रहे होंगे आप लोग combined higher secondary level ten plus two level examination दो हज़ार तेईस। आप लोगों को क्या करना है, नीचे एक अप्लाई का बटन मिलता है, सिंपली आपको अप्लाई वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप अप्लाई वाले बटन पे क्लिक करोगे तो आपकी पर्सनल डिटेल ऑलरेडी यहाँ पे फिल हुई आती है, तो आपको वो देख लेनी है, ठीक है। उसके बाद देखिए आपको सेलेक्ट एग्जामिनेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको अपना जो भी एग्जाम सेंटर आप लोग सेलेक्ट करना चाहते हैं वो अपना एग्जाम सेंटर इस तरीके से यहाँ पे आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपको नज़दीक लगता है उस हिसाब से आप लोग कर लीजिएगा। जैसे कि मैं एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे कैंडिडेट का कर रहा हूँ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। मैं एनआर रीजन में डालना चाहता हूँ इनका सेंटर, तो देखिए एनआर में अपना दिल्ली डालूंगा मैं। तो अपना जो भी आपको ठीक लगता है वो अपना आप लोग डाल सकते हैं, ठीक है भाई। ये नहीं कि आप लोग यही डालेंगे, अपना सेंटर आपके जो भी नज़दीक हो अपने सेंटर आप उस हिसाब से डाल दीजिएगा, ठीक है भाई। मैं यहाँ पे आप सभी के सामने डाल रहा हूँ, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। मैंने ये तीन सेंटर अपना फिलअप कर लिए। उसके बाद आपको यहाँ पे बोलता है कि मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन आप किस मीडियम में अपना कंप्यूटर बेस्ड पेपर देना चाहते हैं वो मीडियम आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। लैंग्वेज आप सभी के लिए आ रही है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। जितनी भी जो भी लैंग्वेज आपकी अच्छी पकड़ है उस लैंग्वेज में आप लोग एग्जाम दे सकते हैं। मान लो मैं हिंदी करता हूँ तो हिंदी पे क्लिक करूँगा। Then आपको क्या करना है, फिर से आपको वेरीफाई करना है दो दूसरी बार।
आपको क्या करना है, उसके बाद आपको टाइपिंग के टाइपिंग के लिए बोलेगा। टाइपिंग आप हिंदी में देना चाहते हैं, इंग्लिश में देना चाहते हैं, तो मान लो मैं इंग्लिश में टाइपिंग देना चाहता हूँ तो इंग्लिश पे टच करूँगा। Then फिर से आपको वेरीफाई करना होगा। अगर आपने P C M physics chemistry math के साथ में अगर आपने ट्वेल्थ कर रखा है तो आपको येस पे क्लिक करना है। Then अगर आपने अदर किसी स्ट्रीम से कर रखा है तो आप सिंपली नो पे क्लिक करेंगे। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आप येस करिएगा, नहीं तो नो पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे कि हम नो पे क्लिक कर देते हैं अगर हम एक्स सर्विसमैन नहीं है इस कंडीशन में, ठीक है। अगर आप लोग एक्स सर्विसमैन होते हैं तो आपको यानी बेसिक सी डिटेल्स हैं जो कि आपको फिलअप करनी पड़ती हैं। तो आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं या आप कुछ भी प्रॉब्लम है फिजिकली तो आप लोग यस करें, नहीं तो नो पे क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं। Then आपको क्या करना है, देखिए आपको अपना एज में छूट चाहिए यानी एज में रिलैक्सेशन चाहिए। अब मान लो ओबीसी एससी एसटी से आते हैं तो आपको अगर एज में आपके ओवर एज हो चुके हैं तो उस कंडीशन में आपको रिलैक्सेशन चाहिए तो आप यस पे क्लिक कर दीजिएगा। उस कंडीशन में आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट का यहाँ पे आपको दिखा देगा कि आपकी कौन सी कैटेगरी है। अगर आप लोग नहीं चाहिए तो आप सिंपली नो पे क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद देखिए आपको एनी क्वालिफिकेशन डालनी होगी, आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन जो भी है तो अपना हाईएस्ट क्वालिफिकेशन इस तरीके से सर्च करेंगे। एग्जाम्पल के लिए मैं ट्वेल्थ डाल देता हूँ, अगर आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन कुछ और है तो अपना और डाल सकते हैं। उसके बाद इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इस ऑप्शन पे जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो आप अपना ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पे हम क्लिक कर लेते हैं। Then आपको क्या करना है, यहाँ पे एक आपको स्टेटस दिखाई देगा आपका, जो भी आपने यानी कि ट्वेल्थ को अपना पास कर लिया या अपीयरिंग में है तो हमने पास कर लिया तो पा, पास पे क्लिक करेंगे। और आप लोग अपीयरिंग में हैं तो उस कंडीशन में आप लोग को एक बात ध्यान रखेंगे, जब जब भी आपके यानी एजुकेशन क्वालिफिकेशन का यहाँ पे आपकी जो डेट दे रखी है उससे पहले आपका अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन कंप्लीट हो जाना चाहिए, मीन्स आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए, ठीक है। एक बार आप नोटिफिकेशन को आप लोग देख लीजिएगा, उसमें आपको डेट भी मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपना ईयर ऑफ पासिंग डालना है। जो भी आपका ईयर ऑफ पासिंग है वो अपने ईयर ऑफ पासिंग डालेंगे, ठीक है। मैं अब आपके सामने यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग आप सभी के सामने डाल देता हूँ, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद क्या करना है, आपने किस स्टेट से किया अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे इस तरीके से। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको बोर्ड सेलेक्ट करना है, जो भी आपका बोर्ड है, मान लो हमारा यूपी बोर्ड है तो हम यूपी बोर्ड सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद इस कॉलम में आपको अपना रोल नंबर डालना होगा, ठीक है। मैं इसको ब्लैंक कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए। उसके बाद आपको अपना परसेंटेज फिलअप करना है। अगर आपका सीजीपीए है तो सीजीपीए उस कंडीशन में आप लोग डाल सकते हैं। उसके बाद देखिए आपको डीओपीटी की वेबसाइट पे आप लोग अपनी इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं तो यस करिएगा, नहीं तो नो पे क्लिक करके भी बढ़ सकते हैं, इसमें कोई वो नहीं है, ठीक है। यस नो कर सकते हैं, इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। और आपका देखिए डिटेल दिखा देता है पर्सनल। Then आपको क्या करना है, अपना फोटो वेरीफाई करना है। फोटो यहाँ पे आपको अपना डालना होगा। फोटो मैं आपको बता देता हूँ, देखिए फोटो का साइज जो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होगे बीस के बी से लेके आपका पचास के बी के बीच में आपका फोटो का साइज होना चाहिए। कितना, बीस के बी से लेके पचास के बी के बीच में आपका साइज होना चाहिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फोटो रिसाइजर काफ़ी एप्लीकेशन आते हैं, आप लोग ऑनलाइन भी कर सकते हैं, ठीक है भाई। उसके बाद बात करते हैं देखिए फोटो सिग्नेचर अपलोड के बारे में। तो सिग्नेचर जो आपके दस के बी से लेके बीस के बी के बीच में होना चाहिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अपना चूज़ फाइल पे आप लोग अपना पहले तो अपना उसका साइज बना लेना है। साइज बनाने के बाद आप लोग चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे, आप लोग अपना सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको इसी तरीके से आप लोग सिग्नेचर क्लिक करेंगे। और यहाँ पे बोला गया है कि आपका फोटो जो है नौ फरवरी के बाद का होना चाहिए, नौ फरवरी दो हज़ार तेईस का, तो आप हम यस कर देते हैं। उसके बाद नीचे आना होगा, नीचे आने के बाद आपको यानी कि एग्री कट बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप एग्री बटन पे क्लिक करोगे और ये आपको ये कैप्चा कोड जो दिख रहा है आपको यहाँ पे डाल लेना है, then आपको प्रीव्यू पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं कैंडिडेट की डिटेल्स को अच्छी तरह से डाल के आप सभी के सामने आता हूँ।
उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सारी डिटेल को अच्छी तरह से फिलअप करने के बाद ये जो कैप्चा कोड आपको मिलता है, ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पे फिलअप करना है। देन आपको प्रीव्यू बटन पे क्लिक करना है। चलिए हम प्रीव्यू बटन पे जैसे देखिए क्लिक करेंगे, इस तरीके से आपका थोड़ी देर आपका सर्चिंग लेगा। सर्चिंग लेने के बाद आपकी पर्सनल डिटेल यानी सारी डिटेल आप सभी के सामने आ जाती है। प्राइवेसी रीजन की वजह से मैं उसको ब्लर कर दूंगा, देखिए किसी भी की प्राइवेसी लीक ना हो इस वजह से। और आप अपनी डिटेल को देख सकते हो कि आपने जो भी डिटेल डाली एकदम करेक्ट डाली है, सही डाली है, कोई भी आपको मिस्टेक तो नहीं है। अगर आपको ये लगता है कि उसमें कोई मिस्टेक है तो उस कंडीशन में आप लोग अपना एडिट या मॉडिफाई बटन पर क्लिक करके आप उसको सही कर सकते हैं। अगर आपको ये लगता है कि हमारी एकदम डिटेल सही है तो आप सबमिट पर क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए मैं अभी इसको अच्छे से देख लेता हूँ, देन आगे क्लिक करता हूँ। जैसा कि दोस्तों मैंने अपना सारे डिटेल को अच्छी तरह से चेक कर लिया और हमारा डिटेल एकदम करेक्ट है, तो सिंपली हम सबमिट वाले बटन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको एक ओके का टैब मिलेगा, आपको ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक कर दोगे क्या होगा कि आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा। अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो डायरेक्ट आप लोग प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है, आपका कोई भी पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। और देखिए अगर आप एक्सर सॉरी अगर आप एस सी एस टी से आते हैं तो भी आपको कोई भी पेमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली आप प्रिंट ले सकते हैं। अगर आप मान लो ओ बी सी, ठीक है, पहले तो मैं बात करना चाहूँगा you are category के बारे में, ओ बी सी कैटेगरी के बारे में और आपका ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के बारे में, ठीक है। अगर आप लोग इन सभी कैटेगरी से आते हो और आप मेल कैंडिडेट हैं तो ही आपको पेमेंट करने की ज़रूरत है, नहीं तो आपको कोई भी किसी भी अदर कैटेगरी को पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है भाई। अगर आप फीमेल हैं, किसी भी कैटेगरी से आती हैं तो आपको पेमेंट नहीं करना है क्योंकि इसमें आपका फीमेल का भी फ्री है, ठीक है। और अगर आप एस सी एस टी से मेल कैंडिडेट हैं तो भी आपको फ्री है, कोई भी आपको उसमें पेमेंट नहीं करना है। जैसे कि अगर आप जिन भी कैंडिडेट को पेमेंट करना है तो पे वाले बटन पर यानी यस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप देखिए यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आपके आपको क्या करना है, आपको पेमेंट का मोड सेलेक्ट करना है, आप किस स्ट्रीम में अपना पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको अपना यहाँ पे यस ऑनलाइन आपको सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप ऑनलाइन करना चाहते हो, ऑफलाइन करेंगे तो वैसे ही झंझट पड़ेंगे। सिंपली आप लोग का क्या करेंगे, आप लोग सबमिट पे क्लिक कर देंगे। ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके से रिडायरेक्ट करेगा वेबसाइट पर, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। आप पेमेंट चाहें जैसे भी कर सकते हैं, आप लोग देख सकते हैं debit card, credit card, net banking, UPI, जैसे आपको ठीक लगता है उसका तरीके से आप लोग कर लीजिएगा। जैसे कि मैं स्टेट बैंक डेबिट कार्ड पर क्लिक कर कर देता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, ठीक है, थोड़ी देर आपका सर्चिंग ले रहा है तो मैं थोड़ा ऐप वेट कर लेता हूँ तब तक। कुछ इस तरीके से इंटरफेस आप सभी के सामने आएगा, आपको कंफर्म पे क्लिक करना है। जैसे आप कंफर्म पे क्लिक करोगे तो आपको डबल कंफर्म, आपको फिर से कंफर्म पे क्लिक करना होगा। जैसे ही देखिए आप कंफर्म पे क्लिक करोगे तो आपको पेमेंट की वेबसाइट पे ले जाएगा, जहां से आपको पेमेंट करना है। आप कार्ड के थ्रू करना चाहते हैं तो अपना कार्ड नंबर डालेंगे यहाँ पे। देन आपको अपना जो भी है एक्सपायरिंग मंथ आपके यानी कि एटीएम कार्ड पे लिखा हुआ होता है वो आपको डालना होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको कार्ड होल्डर नेम डालना है, ठीक है। उसके बाद आपको सी वी आपके यानी कि पीछे लिखा रहता है एटीएम कार्ड के, और आपको क्या करना है, ये जो कैप्चा कोड लिख रहा है यहाँ पे डालने के बाद आपको पे पे क्लिक कर देना है। आपके फ़ोन पे ओटीपी आएगा, जो भी इसमें अपने अकाउंट में अपना मोबाइल नंबर लगा रखा होगा उसमें आपको ओटीपी वेरीफाई करना होगा। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आपका जो पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। और जैसे ही आपका पेमेंट होता है दोस्तों तो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ।
जैसे ही दोस्तों आपका पेमेंट हो जाएगा तो आपको सिंपली यहाँ पे आना है और अपना एप्लीकेशन स्टेटस देख लेना है, ठीक है। एप्लीकेशन स्टेटस अगर किसी भी कंडीशन में थोड़ा सा वो बताता है तो आपको पेमेंट पे क्लिक करके दोबारा से पेमेंट स्टेटस पे क्लिक करके दोबारा से कर लेना है, रिफ्रेश कर लेना है। उसके बाद आपको सिंपली आपको प्रिंट पे क्लिक करना है। प्रिंट पे आप लोग क्लिक करोगे तो आपका एप्लीकेशन स्टेटस आपको सब कुछ दिखा देगा। यहाँ पे मैं आपको पहले बता देता हूँ, एप्लीकेशन फॉर्म में आपको जो पेमेंट कंप्लीट दिखाना चाहिए जो कि आपके 204 मिनट के अंदर हो जाता है। देखिए उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप उसका प्रिंट भी ले सकते हैं, ठीक है भाई। इसी तरीके से आपको अपना फॉर्म फिलअप करना होगा SSC CHSL का। मैंने स्टेप बाय स्टेप सारी आपको इन्फॉर्मेशन दे दी है, ठीक है। वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग हो गया लोगों का, लेकिन मैंने आपको कंप्लीट जानकारी देने की कोशिश की है। I hope मेरे हिसाब से आप सभी की जानकारी अच्छी समझ में आ गई होगी। किसी भी तरह का कोई भी डाउट आप सभी का रह गया तो देखिए आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करें सभी दोस्तों में और कमेंट करके जो बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको सच में वीडियो हेल्पफुल लगी हो, अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन प्रेस करें, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल पाए। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।